नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपको चुकंदर से मिलने वाले कुछ फायदों के बारे में बताएंगे। चुकंदर मूसला जड़ वाली वनस्पति होती है। चुकंदर को आप कच्चा, सूप, सलाद और स्मूदी के रूप में भी खा सकते हैं। चुकंदर अपने लाल रंग और स्वरूप के कारण ही लोकप्रिय नहीं है, बल्कि इसे सुपरफूड के रूप में भी जाना जाता है। चुकंदर में अनेक औषधीय और सेहतवर्धक गुण मौजूद होते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको बताते हैं कि आपको इसका सेवन करने से क्या-क्या फ़ायदे मिल सकते हैं। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। एनीमिया की बीमारी को दूर करने के लिए चुकंदर का इस्तेमाल सबसे ज़्यादा लाभदायक माना जाता है। चुकंदर में पर्याप्त मात्रा में आयरन, विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं, जो कि खून को बढ़ाने और उसे साफ करने का काम करते हैं। महिलाओं को खून की कमी ज़्यादा होती है, इसलिए महिलाओं को अपनी डाइट में चुकंदर ज़रूर लेना चाहिए। चुकंदर में फाइबर, फ्लेवनॉइड्स और बेटासाइनिन काफ़ी मात्रा में मौजूद होता है, इसलिए इसका रंग लाल और बैंगनी होता है। यह एलडीएल कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करता है। साथ ही इसको खाने से दिल के दौरे आने की समस्या में भी बहुत ही फायदा मिलता है। जो लोग जिम में काफ़ी वर्कआउट करते हैं और सारा दिन काम करके थक जाते हैं, उनके लिए चुकंदर खाना बहुत ही फायदेमंद माना जाता है, क्योंकि चुकंदर खाने से एनर्जी लेवल बढ़ता है। इसके साथ ही इसमें मौजूद नाइट्रेट तत्व धमनियों का विस्तार करने में भी मदद करते हैं। चुकंदर में नाइट्रेट्स की मात्रा खूब होती है, जिस वजह से इसको खाने से नाइट्राइटस और गैस नाइट्रिक ऑक्साइड में बदल जाता है। ये दोनों ही चीज़ें हमारी धमनियों को चौड़ा करने और ब्लड प्रेशर को कम करने में मदद करती हैं। चुकंदर में फाइबर भी बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है, इसलिए यह कब्ज़ को दूर करने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। इसे खाने से भी खाना जल्दी पच जाता है। चुकंदर में कैलोरी भी काफ़ी कम मात्रा में पाई जाती है और साथ ही एंटीऑक्सीडेंट्स और फाइबर बहुत अधिक पाया जाता है, जिससे कि आप आसानी से अपना वज़न कम कर सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।